Madhya Pradesh में बारिश से बाढ़ जैसी स्थिति है। अगले चार दिनों के लिए ऑरेंज और यलो अलर्ट जारी किया गया प्रदेश में। मौसम विभाग ने जारी किया है अलर्ट। श्योपुर, मुरैना, भिंड, दतिया में भारी बारिश की आशंका जाहिर की गई है। गुना, ग्वालियर, शिवपुरी, अशोकनगर में भी बारिश के आसार हैं। तो अगले चार दिनों के लिए मौसम विभाग का अलर्ट है। ऑरेंज और यलो अलर्ट प्रदेश में जारी किया गया है। तो कई जगहों पर बारिश का अनुमान जाहिर किया गया है मौसम विभाग की तरफ से। बता दें आपको कि अगले चार दिनों के लिए Madhya Pradesh में बारिश की वजह से परेशानियां और ज्यादा बढ़ सकती हैं, ऐसा अनुमान मौसम विभाग का है। कई जिलों में इस वक्त बाढ़ की स्थिति है और ऑरेंज और यलो अलर्ट अब प्रदेश में जारी मौसम विभाग ने कर दिया है। आपको बता दें कि मानसून की सक्रियता के बाद से ही लगातार प्रदेश में बारिश हो रही है और इस वक्त नदी नाले उफान पर हैं। परेशानियां बढ़ रही हैं, लेकिन किसानों के लिए ये बारिश बेहतर भी साबित हो रही है। शब्बीर लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। शब्बीर, सबसे पहले मौसम को लेकर ताजा अपडेट प्रदेश में क्या है वो बताइए, और इसके बाद क्या संभावना मौसम विभाग की है अगले समय के लिए?
देखिए, इस वक्त की बात करूं तो राजधानी में इस वक्त भी हल्की बारिश हो रही है, या फिर MP के अलग अलग हिस्सों की बात करें तो MP के अलग अलग हिस्सों में बारिश की खबरें सामने आ रही है और उसी के कारण नदी नाले पूरी तरह से उफान पर हैं। अलर्ट जारी कर दिया गया सरकार की तरफ से, आपदा आपदा प्रबंधन जो है उसने भी अलर्ट जारी कर दिया और तमाम जितने भी जो मोर्चे हैं उनको तैनात रहने के निर्देश दिए कि कहीं पर भी रेस्क्यू की अगर संपर्क किया जाता है तो तुरंत मौके पर पहुंचे और रेस्क्यू किया जाए, क्योंकि कई जगहों पर रेस्क्यू नहीं होने के कारण दिक्कतें सामना करना पड़ रहा है। वहीं आपने दूसरा जो सवाल पूछा कि अभी मौसम विभाग की तरफ से क्या अलर्ट जारी किया गया है, तो मौसम विभाग की तरफ से पहले ही कह दिया गया था कि उनतीस जुलाई को बंगाल की खाड़ी में एक सिस्टम बन रहा है और उसी के कारण मूसलाधार बारिश हो सकती है और उसी बात को ध्यान में रखते हुए मौसम विभाग की तरफ से अगले चार दिन तक के ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया गया।
जी।
इसमें खासकर ग्वालियर चंबल इलाके हैं। आपको बता दें मुरैना, भिंड, दतिया, गुना, ग्वालियर, शिवपुरी, अशोकनगर, यहाँ पर अत्यधिक बारिश की जो है संभावना जताई गई है, अलर्ट जारी किया गया है। Madhya Pradesh की बात की जाए तो तीन से चार जो सिस्टम है वो एक्टिव है और इसी के कारण भारी बारिश की चेतावनी दी गई है और इसकी तस्वीरें हम देख भी रहे हैं। कई जगहों पर नदी नाले उफान पर हैं, गांव का संपर्क टूट गया है, जहां जिस तरफ नजर जा रहा है वहां पर सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा है। मौसम विभाग ने जिस तरीके से अलर्ट जारी किया गया है चार दिन का, तो यानी चार दिन तक और भी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ हम यातायात प्रभावित की बात करें कि जिस तरीके से बारिश का दौर दिख रहा है तो रेलवे के साथ साथ हवाई यात्रा पर भी काफ़ी असर पड़ रहा है। कई जो प्लेन है उनको डाइवर्ट किया जा रहा है, ट्रेनें भी देर देर से पहुंच रही है। खासकर जो मुंबई की तरफ से ट्रेनें आती हैं वो ट्रेनें रद्द भी कर दी गई हैं।
जी।
तो ये कह सकते हैं कि आने वाले समय में और भी बारिश से बुरे हालात Madhya Pradesh के हो सकते हैं, जिस हिसाब से मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। जी।
बहुत शुक्रिया शब्बीर आपका तमाम जानकारी के लिए।